दोस्तों, हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे सेंसर बोर्ड कैसे काम करता है, लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सेंसर बोर्ड के बारे में थोड़ी जानकारी आपके पास जरूर होगी क्योंकि बीते कुछ समय में ऐसी कई फिल्में आई हैं जिन्हें लेकर सेंसर बोर्ड चर्चा में बना रहा। लेकिन सेंसर बोर्ड किस तरह काम करता है और फिल्मों को अप्रूव करने की इसकी प्रक्रिया क्या होती है, ये आप जरूर जानना चाहेंगे। इसलिए आज आपको बताते हैं सेंसर बोर्ड के बारे में। Central board of film certification एक वैधानिक संस्था है जो सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत आती है। हमारे देश में बनने वाली फिल्मों को सर्टिफिकेट देने का कार्य ये संस्था ही करती है। हर फिल्म को रिलीज होने से पहले सेंसर बोर्ड की प्रक्रिया से गुजरना जरूरी होता है। सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति केंद्र सरकार करती है और इस बोर्ड के सदस्य किसी भी सरकारी पद पर नहीं होते हैं। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके नौ क्षेत्रीय कार्यालय मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु, तिरुवनंतपुरम, हैदराबाद, नई दिल्ली, कटक और गुवाहाटी में मौजूद है। सेंसर बोर्ड किसी भी फिल्म के सर्टिफिकेशन में अधिकतम अड़सठ दिनों का समय ले सकता है। फिल्मों को उनके कंटेंट के अनुसार चार कैटेगरीज के अंतर्गत सर्टिफिकेट दिया जाता है। पहली कैटेगरी यू यानी यूनिवर्सल, इस कैटेगरी की फिल्में सभी वर्ग के दर्शकों के लिए होती है। दूसरी कैटेगरी यू, इस कैटेगरी की फिल्मों को 12 साल से कम उम्र के बच्चे अपने माता-पिता या किसी बड़े की देखरेख में ही देख सकते हैं। तीसरी कैटेगरी, ये फिल्में सिर्फ एडल्ट्स के लिए होती हैं। चौथी कैटेगरी एस, ये कैटेगरी किसी खास वर्ग के लोगों के लिए होती है जैसे किसान, इंजीनियर्स या डॉक्टर आदि। सेंसर बोर्ड में फिल्म को पास या फेल करने के लिए तीन पैनल होते हैं। पहला पैनल जांच समिति का होता है जिसमें महिलाओं का होना जरूरी होता है। ज्यादातर फिल्में इसी पैनल द्वारा पास कर दी जाती हैं। इस पैनल में सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष शामिल नहीं होते हैं। फिल्म में आवश्यक बदलावों की रिपोर्ट जांच समिति द्वारा अध्यक्ष को भेजी जाती है। इसके बाद दूसरा पैनल अपना काम करता है। इस पैनल को रिवाइजिंग कमेटी कहते हैं। अगर जांच समिति किसी फिल्म को सर्टिफिकेट देने से इनकार कर देती है तभी उस फिल्म को इस पैनल के पास भेजा जाता है। इस पैनल में अध्यक्ष भी शामिल होता है। इस पैनल के दिए सुझावों को अगर फिल्म निर्माता मानने से इनकार कर देता है तो ऐसे में ये पैनल फिल्म को पास करने से इनकार करने का अधिकार रखता है। फिल्म प्रमाणन अपीलीय न्यायाधिकरण एफ सी ए टी तीसरा और आखिरी पैनल होता है जिसमें फिल्म जगत के अनुभवी सदस्य होते हैं। साथ ही सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज भी इसका हिस्सा होते हैं। अगर इस पैनल के जरिए भी फिल्म को सर्टिफिकेट नहीं मिले तो ऐसी स्थिति में फिल्मकार हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकता है। वर्तमान में सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष स्क्रीन राइटर और कवि प्रसून जोशी हैं।
दोस्तों, सेंसर बोर्ड इसी तरह अपना काम बखूबी करता रहे और हमें ऐसी फिल्में देखने को मिलती रहे जो मनोरंजन के साथ साथ समाज में बेहतर बदलाव भी ला सके। उम्मीद है कि सेंसर बोर्ड से जुड़ी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और अब आप समझ गए होंगे कि फिल्मों को हम तक पहुंचने के लिए कितना लंबा सफर तय करना पड़ता है। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहे। धन्यवाद। दोस्तों, हमारे।